वेलकम दोस्तों आज मैं बच्चों का टिफिन बनाने का बता रहे हूं मेरी बेटी की एक फ्रेंड है उसक्राइबर उन्होंने बोला था कि बच्चों के टिफिन बनाने के लिए तो मैं आज रवा चीला बनाना बता रहे हूं जो बच्चों के लिए काफी हिल दी है और रव अच्छे से फुल गया है, अब मैं इसमें अजवायन क्रस करके थोड़ा डालूंगी, और वेजिटेवल सोगरा मैंने रखे हुए हैं, काटके, चीली, ग्रीन चीली है, बहुत कम है, इससे बचों को कोई दिक्कत नेगे, गार्लिक है, पत्तागो भी है, फूल भी है, कटा ये सिमला मिर्च है, प्याज है, और धनिया है, सरदावक्ति के इसाब से, और आप इसमें बीन से, और भी सबजी है, तो आप डाल सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, और अभी मैं इसमें थोड़ा गाजर भी डालूंगी, ताकि ये बच्चों के आईस के लिए बहु थेल दी होता है, तो इस सब्जी से पुरा भरपूर है, और भी आपके पास बीन सोगरा है, तो भी डाल सकते हैं, सिजनल जो भी सब्जी है, और इसमें मैं थोड़ा सा डालूंगी, पानी, क्योंकि अभी ये काफी गाढ़ा है, और थोड़ा सा सॉल्ट डाला मैंने, थोड पानी डाला और उसका बिटर अच्छे से बना के, और ये आप सब्जी होगरा ना, फ्रेज काटके ये करके फ्रीज में आप रख सकते हो, इसमें कोई ओ नहीं है, और सुजी भी आप रात को फ्रीज में रख दो, बस सुबह मिक्स करो, और चिले बनाओ, कोई इसमें ये न नौस्टिक का तवा है मेरा, तो ये आप, रेखिए मैं कैसे बना रही ही, और ये इतना हेल्दी है बच्चों के लिए, बहुत हेल्दी है, रवा भी हेल्दी है, और ये इतने वेजी टेबल्स है, और बच्चे एदम चट करके खाएंगे, मुझे पुरा येकीन है, मैं बना लिए, बच्चों को अच्छा लगेगा, देखने में भी अच्छा लगेगा, आप इसे भी छोटा चाहें, तो इसे भी छोटा बना सकते हैं, पैनकेक की तरह, जैसे पैनकेक बनाते हैं लोग, तो इसी तरह ये छोटे-छोटे भी बना सकते हैं, पैनकेक, थोड़ा द जहट दी मैं ताकि उपर से भी यह हो जाए और आप इसको पलट देंगे, देखिए कितना आराम से हो गया है, प्रिये प्रेपरेशन रात में करके रखिएगा तो सुबह आपको कोई दिक्कत नहीं होगी, जहट पट मिंटो में यह बनके तयार हो जाएगा, अभी मैं उपर से भी लिट लगा दी, देखिए बनके तयार हो गया, अभी मैं आपको टीफिन लगाना, बताओंगी, टीफिन में क्या है कि मैं ऐल्मुनियम क्वाइल में जो है, मैं नहीं डालती हूँ, क्योंकि ऐल्मुनियम क्वाइल उतना सेफ नहीं होता है, तो मेरे पा का हेल्थ की बात है, आप बटर पेपर में आप पैक कर सकते हैं, और मैंने ये रखा हुआ, और मैं मीरे पास चॉकलेट था, मैं चॉकलेट रखने हूँ, पता है, गरम में चॉकलेट तो तिघल जाएगा पर आप ऊपर से रखेगा, और एक फ्रूट्स जरूर रखेगा, आप एक केला हो गया, एक फल हो गया, जो भी दो जरूर रखियेगा ताकि बच्चों अर्बनfire कैन टिफिन तयार है, और एक फूर्ट जरूर रखियेगा बच्चो ने बच्क को जो फूर्ट पसंद recent हो के ला हो और आरेंज हो तो मतलब जो भी अम्रूद हो जो भी फूट्स पसंद हो वो बच्चों को डालिएगा और बनके तिफिन आपका तयार है और भी मैं रेस्पी डालूंगी बच्चों की तिफिन का जो जहटपट बनके तयार हो जाए तो थैंक यू थैंक यू सो मच और आप लोग ऐसे ही प्यार करते रहिए और लाइब सस्क्राइब करिए जै हिंद जै भारत